नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हर्दिक स्वागत है दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सकाइब नहीं किया है तो किरपय पहले ही से सब्सकाइब करें और हमारे चैनल पर एविलेवल बेल आइकन को एनेबल जूर करें ताकि हमारी आने वाली सबी वीडियो के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो आज हम आपको बताएंगे किश्मिश को पानी में विगो कर खाना सही है या गलत तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं एनर्जी से बरपूर और लो फैट किश्मिश का सेवन सहीत के लिए बहुत फाइदेमद होता है खास तोर पर सर्दियों में ठंड के मोसम में इसका सेवन ना सिरफ शरीर को गरम रखता है बलकि इससे आप कई बिमारियों से भी बचे रहते हैं लेकिन क्या आप इसे खाने का सही तरीका जानते हैं बीगे हुए किश्मिश खाना सहीत के लिए बिलकुल सही है ज्यादा तर लोग किश्मिश को ऐसे ही खाते हैं लेकिन बीगे हुए किश्मिश खाना सहीत के लिए ज्यादा फाइदे मन्द होता है बाबा राम देव का कहना है कि किश्मिश को बिगो कर खाना चाहिए क्योंकि इससे उसमें एंटी ओक्सिडेंट्स और न्यूट्रियंट्स की मातरा बढ़ जाती है दोस्तों बीगे हुए किश्मिश खाने का सही तरीका किश्मिश को रात बर पानी में बिगो कर सुबे खाली पेट खाए इससे आप बीमारियों से भी बचे रहेंगे और यह आपको दिनबर एनरजी पर दान करेगा तो आएए अब जानते हैं किश्मिश के और शद्ये गुन 25 ग्राम किश्मिश में लगबग 75% कैलरीज और 1 ग्राम प्रोटीन होता है साथ ही इसमें एंटी अक्सिडेंट, विटामिन बी, आईरन, पोटाशियम, कैल्शियम, मैगनीशियम और फाइबर भी पाया जाता है तो आएए जानते हैं किश्मिश को पानी में बिगो कर खाना सेथ के लिए कितना फाइदमन्द होता है ब्लड प्रेशर को रखे नॉर्मल बीगे हुए किश्मिश का सेवन ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखता है दरसल इसमें मौझूद पोटाशियम शिरीर में नमक की मातरा को बैलन्स करके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है डाइजेशन को करे ठीक अगर आपको digestion से जुड़ी समस्या है तो दो से चार किश्मिश को रात बर पानी में बिगा रहने दें और सुबे खाली पेट इसका सेवन करें इससे ना सिरफ digestion की समस्या दूर होगी बलकि यह पाचन किरिया को मजबूत भी करेगा मजबूत immune system किश्मिश में ऐसे सभी nutrients पाए जाते हैं जो immunity को मजबूत बनाते हैं सर्दियों के मोसम में रोजाना किश्मिश का सेवन करने से शरीर बैक्टीरिया के कारण होने वाले infection से सुरक्षित रहता है बजन कम करने में मददकार फैट फ्री और लो शुगर ड्राइ फूर होने के कारण इसका सेवन बजन कम करने में भी मददकार है साथ ही इसे खाने से शरीर में कैलरी भी नहीं बढ़ती जिससे बजन कर्टोर में रहता है इसके लावा किश्मिश का सेवन शुगर क्रेविंग की समस्या को भी दूर करता है हड्यों को बनाए मजबूत हड्यों को मजबूत बनाने के लिए बैरोन तत्व की जूर्ट होती है जो किश्मिश में बरबूर पाये जाता है इसके लावा, इसमें केल्शिम भी होता है जो हड़्णियों के साथ मास्पेशयों को भी मजबूत करता है खून की कमी को करे दूर किशमिष में आईरन बरपूर मातरा में पाये जाता है जो की लाल रक्त कोशिकाएं बनाने में एहम बूम निबाता है रोजाना पानी में बिगो कर किशमिश खाने और इसका पानी पीने से शरीर में खून की कमी दूर होती है लीवर के फंक्शन को करे ठीक किशमिश एक ऐसा ड्राइफ रूट है जिससे शरीर में मुझूद विशैले टोक्सिन बाहर निकल जाते हैं इससे आप लीवर इंफेक्शन और अन्य प्रोब्लम से बचे रहते हैं दिल के लिए फाइदमन्त जरूरी न्यूट्रियंट्स और फाइबर से बरपूर किशमिश का सेवन शरीर में कुलेस्ट्रोल के सतर नियंतिर करता है इससे दिल स्वस्थे रहता है और आप हार्ट डिसीज से बचे रहते हैं आँखों की रोशनी करें एंटियोक्सिडेंट बिटामीने और वीटा कैरोटीन से बरपूर होने के कारण किशमिश का रोजाना सेवन आँखों की रोशनी तेज करता है मू की बदबू करें दूर किशमिश में एंटि बैक्टिरियल प्रॉप्टीज मुझूद होती है जिससे मू की बदबू दूर हो जाती है तो दोस्तों ये था हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया किशमिश को पानी में बिगो कर खाना सही है या गलत उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए अगर आपको ये वीडियो फाइदे मन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशे करें इस वीडियो को जाज से जादा शेयर करके जादा लोगों तक इस जानकारी को पहुंचाए लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी ने और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्काइब करना मत बुले कीप शेरिंग एंड कीप स्पोर्टिंग अस हम जल्दी मिलेंगे आपको इक और ने वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग